ये है वो महान हस्ती, the great personality, जिनके नाम पे ये टीटोज लेन नाम पड़ा है, and this is the famous club टीटोज, चलिए दोड़िये भागिये और तुरंद फालो कीचिए, So we are at the very famous Tito's Lane in Goa, अगर आप Goa आ रहे हैं, and if you have not been to the Tito's Lane, then आपका Goa आना वेस्ट है, ये है the very famous Tito's Lane. So this is a place where you get to see a lot of amazing cafes, and also a good place for all those shopping spree guys and girls. आपको लाइन से यहाँ पे बहुत सार amazing cafes देखने को मिलेंगे, जैसे ये एक one of the popular cafes है, the Maya cafe, and this is one of the oldest wine deck, the Tito's wine deck. And finally, जिनके नाम पे ये पूरी की पूरी लेन है, हम वहाँ पे आ चुके है, and this is the famous club Tito's. और ये वाली जो सड़क है, आपको सीधा सीधा बागा बीच की तरफ लेके जाएगी. ये अभी दिन का सीध मैं को दिखा रहा हूँ, रात पे यहाँ पे बहुत ही रौनक रहती है, बहुत सारे beach cafes, night cafes, सभी चीज़ open रहती है. For example, Hammers हो गया, Oolala, these are the popular cafes in the beach side, आप यहाँ पे जा सकते हैं, and this is also one of the famous cafe, the Mambo Cafe. And this is the great personality, जिनके नाम पे यह Tito's Lane नाम पड़ा है, आप उनके बारे में हिस्ट्री पड़ सकते हैं. So, चलिए, night life को आगे बढ़ाते हुए, Mambo's में इंटर करते हैं. So, यह Mambo's का night club है, जो की रात को 12 बजे खुलता है, और सुबे 3-4 बजे तक operational रहता है. लोग यहाँ आते हैं, party करते हैं, enjoy करते हैं, फिर अपने अपने घर, अपने अपने hotel चले जाते हैं. काफी सही लगा यहाँ का environment मुझे, काफी gothic theme पे based है, काफी सही लगा. जहाँ तक आपकी नजरे चाहेगी, वहाँ तक आपको एक से एक amazing cafes दिखेंगे, कलांगुट और बागा बीच पे. मैंने बोला था, रात को आपको यहाँ पे बहुत ही amazing द्रिश देखने को मिलेगा, और यह है वो amazing द्रिश, this is the night life of Goa. तो स्वागत है आपका अपका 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 इन नाइटलाफ में, जब छेक्टाव टीने सेन देखने. आपको अदर से दिखाते हैं झाल झाल झाल